नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, माना जाता है शनिदेव की पीड़ा से मुक्ति के लिए बजरंग बली के उपाय करना सर्वोत्तम होते हैं। बजरंग बली व शनिदेव के समर्पित कुछ उपाय करने से जीवन में बनी रही सभी समस्याओं से मुक्ति मिल जाती है। आज की इस वीडियो में बताए जाने वाले उपाय करने से किसी प्रकार के नजर दोष से मुक्ति मिल जाती है, वह सभी संकटों का नाश होता है। इन उपायों को करने से कार्यों में आ रही रुकावट दूर होती है, कार्यों में सफलता मिलती है, घर में खुशियां आती हैं, साथ ही घर में धन की बरकत होती है और घर में यदि किसी की रोक टोक, बुरी नजर, बद्दुआ आदि लगी होती है तो वह भी स्वतः ही समाप्त हो जाती है। इन उपायों को करने से शनिदेव से संबंधित दोषों में भी राहत मिलती है। दोस्तों, उपायों को सही प्रकार से करने के लिए इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिले, व आप पूरी तरह से उपाय को समझकर सही प्रकार से उपाय करें ताकि आपके जीवन में जल्दी से जल्दी खुशियां आए और सभी संकटों का नाश हो जाए। साथ ही दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त उपाय जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। साथ ही अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक अवश्य करें और शेयर करें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय बजरंग बली लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो उपाय हम आपको बता रहे हैं वह आपको नमक से करना है। नमक दोस्तों एक ऐसी वस्तु है जो खाने में स्वाद को तो बढ़ाता ही है, लेकिन यह आपकी किस्मत के लिए भी फायदेमंद होता है। नमक के आसान से उपाय हर समस्या को खत्म कर सकते हैं। नमक नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करता है, साथ ही सकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित भी करता है। नमक के ये आसान से उपाय करने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके दाम्पत्य जीवन में कोई ना कोई परेशानी बनी ही रहती है, वे खुश नहीं रहते हैं, घर में आए दिन लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, कलेश बनी ही रहती है। ऐसी समस्याओं को दूर करने के लिए दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको एक कांच की कटोरी लेनी है। कांच की किसी भी कटोरी या बर्तन को लेकर के, अगर कटोरी ना हो तो आप कांच का गिलास या कोई भी बर्तन ले सकते हैं। इसमें आपको साबुत नमक की कुछ डेलियां रख देनी है और डेलियों को रख देने के बाद आपको इसे अपने घर के बेडरूम में रख देना है। बेडरूम में आप इसे किसी भी जगह रख सकते हैं, लेकिन आप इसे ध्यान रहे कि बंद अलमारी में बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। दोस्तों, कांच की कटोरी में रखे हुए इस नमक की डेली में इतनी शक्ति होती है कि आपके घर में मौजूद सभी नकारात्मक ऊर्जाओं को ये अपने अंदर खींच लेगी। दोस्तों, नकारात्मक ऊर्जा ही वह कारण होती है जिसकी वजह से मन अशांत रहता है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, प्रेम कम होता चला जाता है, आपस में अनबन बनी रहती है, वैवाहिक जीवन मधुर नहीं रहता है। दोस्तों, जब यह कटोरी आपके बेडरूम में से सब नकारात्मक ऊर्जा को खत्म कर देगी, यानी अपनी अंदर खींच लेगी, तो आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा, जिससे आपका मन शांत रहेगा, जिससे आप पॉजिटिव रहेंगे, जिससे आपकी सोच, आपकी बातें पॉजिटिव रहेंगी, आप खुश रहेंगे, आपका वैवाहिक जीवन भी सुखमय बना रहेगा।
दोस्तों, इस नमक को आपको पूरे एक महीने के बाद बदल देना है। आप इस पुराने नमक को किसी भी कागज या पॉलिथीन आदि में लपेटकर अपने घर से बाहर फेंक सकते हैं और नया नमक इस कटोरी को धो पोंछ कर स्वच्छ कर ले, उसके बाद आप नया नमक इसमें भर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके घर में कोई ऐसा सदस्य है जो लगातार रोगों से पीड़ित रहता है, लगातार बीमार रहता है, कभी कोई समस्या तो कभी कोई समस्या उसको लगी ही रहती है, कभी नजर लग जाती है तो कभी और कोई कारण हो जाता है या उसके बनते बनते कार्य बिगड़ जाते हैं, हर कार्य में उसे असफलता ही मिलती है, तो इस समस्या को दूर करने के लिए आप एक कांच के बर्तन में साबुत डेली वाला नमक रखें और इस बर्तन को आप उस बीमार व्यक्ति या फिर जो पीड़ित व्यक्ति है जिसकी समस्याएं हैं, किस्मत खराब है, उस व्यक्ति के सिरहाने पर रख दें। अगर ऐसे व्यक्ति किसी बेड या चारपाई पर सोते हैं जिनके सिरहाने के ठीक नीचे इसे रखने की जगह हो तो आप इसे नीचे भी रख सकते हैं या फिर तकिए के नीचे भी रख सकते हैं। अगर जगह ना हो तो आप सिरहाने, बेड की साइड में, बेड के ऊपर आदि कहीं भी इसे रख सकते हैं। दोस्तों, आपको इस कांच के बर्तन को उसके सिरहाने पर सदैव ही रखे रहने देना है। जब तक कि समस्या टल ना जाए तब तक प्रत्येक मास उसे आपको, प्रत्येक माह में आपको बदलते रहना है। लेकिन इसके पुराने नमक को उठा करके आपको इसे अपने घर के टॉयलेट में डालकर इसे फ्लश कर देना है और कटोरी को या फिर कांच के बर्तन को दोबारा से धो पोंछ कर नया नमक रख देना है, तब तक जब तक कि समस्या खत्म ना हो जाए। दोस्तों, इस उपाय को करने से आप देखेंगे कि उस व्यक्ति के सेहत में धीरे धीरे सुधार होने लगेगा। उस व्यक्ति के ऊपर जो भी नकारात्मक ऊर्जा होगी वह इस नमक में चली जाएगी। यह नमक सभी प्रकार के नकारात्मक ऊर्जाओं को अपने अंदर खींच लेगा और व्यक्ति को पॉजिटिविटी का यानी सकारात्मकता का एहसास होने लगेगा। इस उपाय को करने से सेहत में तो सुधार होगा ही, लेकिन भाग्य भी साथ में साथ देने लगेगा। कार्यों में आ रही रुकावटें दूर होंगी और सफलता मिलेगी। दोस्तों, शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए, शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आप एक बात का भी विशेष ध्यान रखें। दाल या सब्जी खाते समय, यानी कि घर में खाना खाते समय, अगर आपको सब्जी में नमक कम लगे तो जो सफेद रंग का नमक होता है जो आप साधारण रूप से अपने घर में इस्तेमाल करते हैं, उसे ऊपर से बिल्कुल भी न डालें। अगर सब्जी में कम नमक लगे और आपको अच्छी ना लगे तो आपको डालना ही है तो काले रंग का नमक यानी काला नमक जो आता है वह आपको डालना है, जिसका रंग कुछ लाल होता है लेकिन उसे काला नमक कहा जाता है। उस नमक को ही आप सब्जी आदि में डाल सकते हैं। ऐसा करने से शनि, चंद्र, मंगल का दुष्प्रभाव आपके ऊपर नहीं लगता। दोस्तों, नमक की इस छोटी सी बात को आप अपना नियम बना लें और हमेशा इसका ध्यान रखें। ऐसा करने से शनि दोष में भी राहत मिलती है। दोस्तों, अगर आपके घर में बहुत ही धन की हानि होती है, यानी कि आपके घर में धन आता तो है लेकिन बेफजूल की चीजों में खत्म हो जाता है, जैसे कि रुपये आते ही कोई ना कोई बीमार पड़ जाना, इलेक्ट्रिक कोई प्रोडक्ट है जो कि धन आते ही खराब हो गया, कोई ऐसा काम निकल आता है जिसमें बेफजूल में धन खत्म होने वाला है, या फिर आपके काम में कोई बरकत नहीं हो रही, घर में कोई बरकत नहीं होती है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, घर में आलस्य रहता है, लड़ाई झगड़े का माहौल बना ही रहता है, बहुत तनाव बना रहता है, तो इन सब समस्याओं को दूर करने के लिए दोस्तों आप नमक का ये आसान सा उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को आपको काले नमक से करना है। इस उपाय को करने के लिए दोस्तों, आप काले रंग का यानी काला नमक जो बाजार में मिलता है उसकी साबुत डेलियां आपको सात डेलियां लेनी है, गिन करके सात डेलियां अपने घर ले आए। अब आप इन सात डेलियों को लाल रंग के एक कपड़े में बांध लें और पोटली बना लें और इस तैयार पोटली को अपने घर के मुख्य दरवाजे पर टांग दें। अगर व्यापार कम चल रहा है, व्यापार में घाटा चल रहा है, व्यापार में तरक्की नहीं हो रही है, आपकी कोई ऑफिस आदि है और वहां पर आपको कोई समस्या है, तो इस पोटली को आप अपने नौकरी, व्यवसाय या फिर व्यापार आदि के स्थान पर टांग दें। इसे अपने घर या ऑफिस के मुख्य दरवाजे पर ही टांगना है। आप इस पोटली को अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर या अंदर अपनी सुविधा अनुसार किसी भी स्थान पर टांग सकते हैं। अगर आपको ये टंगी हुई पोटली अच्छी नहीं लग रही है, आपको लग रहा है कि अजीब सी लग रही है, तो आप इसके ऊपर बंदरबान टांग दें ताकि किसी को दिखाई ना दे। दोस्तों, हिंदू मान्यताओं के अनुसार अपने घर या व्यापार के स्थान पर घर के मुख्य दरवाजे पर इस प्रकार से पोटली टांगने से घर में या व्यापार के स्थल पर कोई भी नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती। इस पोटली की वजह से घर की ओर सकारात्मक ऊर्जा आकर्षित होती है। घर में लड़ाई झगड़ा होना बंद हो जाता है, नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है और घर में खुशहाली आती है। घर में धन की हानि होना बंद हो जाती है। व्यर्थ की चीजों में धन का खर्च होना बिल्कुल बंद हो जाता है और धन में बरकत होती है। व्यापार स्थल पर यह पोटली लटकाने से व्यापार को किसी की बुरी नजर नहीं लगती, व्यापार में बढ़ोतरी होती है। व्यापार स्थल पर जो भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वह नष्ट हो जाती है। इसे लटकाने से व्यापार में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होने लगती है। मान्यता है कि इसे मुख्य दरवाजे पर लटकाने से घर व व्यापार में कोई भी बुरी शक्ति प्रवेश नहीं करती। साधारण से दिखने वाली यह पोटली व्यापार के सदस्यों की व रुपये पैसों की बुरी नजर से बचाव करती है। दोस्तों, आपको इस पोटली के नमक को भी पूरे एक मास के बाद ही बदलना चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय बजरंग बली।